नमस्कार स्वागत आप सभी का आपके साथ मैं हूँ पुनीत मिश्कार निउस 18 पर कुछी देर में जेपी नड़ा बीजेपी के सार्थी भी हैं और बीजेपी के राश्ट्रिय अध्यक्ष भी हैं कुछी देर में सुपर एक्स्क्लूजिव इंटर्व्यू में नजर आने वाले हैं कई सारे मसलों पर उन्होंने बात की है निउस 18 से उन्होंने बात करते हुए इंटर्व्यू जो दिया बेबाकी से कई मुद्दों पर अपनी बात रखी चुनाम का मौसम है तो अमीश देव से जेपि नड़ा की मोधी सरका बताने में अपने एस इंटर्वियू में सुपर एक्स्क्لूजिव इंटर्वी नतीजों से पहले ही जेपी नड़ा क्या भविश्यवाणी कर रहे हैं ये भी आप जानिएगा कुछी देर में जेपी नड़ा ने किसे कहा है पर्ची वाला नेता और ये भी कि इमोशनल कार्ड जो है कौन खेल रहा है और काम कैसे नहीं चलने वाला 400 पार के आंकडे पर क्या कुछ कहा उन्होंने कि कैसे विपक्ष क्या फस गया इस मुद्दे पर फस गया कैसे उसकी घेराबंदी की गई बहुत सारे मसलों पर वेभाग तरीके से उन्होंने न्यूज एटीन पर अपनी बात रखी इस इंटर्व्यू में न्यूज एटीन के मैनेजिंग एडिटर अमीश देवगंद के कई सारे सवाल थे जिस पर उखुल कर अपनी राय रखते नसर है और चुनाव का मौसम है राजिवार और मुद्दे जो रहे चुनाव के दौरान क कई सारी चीजें उच्छाली गई उस पर भी जेपी नडडा ने न्यूज एटीन से एक्स्क्लूजिव बाचीत की और परचीवाला नेता किसे का सुनी क्या ये सिरफ नारा था या वाकई चार्जपार लाने की प्लैनिंग भी है दुनिया भर में देश भर में फिर एकवार मोडी सर्था ये डारा गूंज रहा है अकिलेश जी ने तो एक रिपोर्टर को बोला कि उत्तर प्रदेश में समाध्यदी पाटी और कॉंग्रेस की यानि दो लड़कों की जोड़ी की 79 सीड्स आएंगी यही दो लोगों ने फिल्म नाई थी नहीं दोहरा सटरह में और फिर वो फ्लॉप हुई थी बुरी तरीके से फ्लॉप हुई थी और फिर ये बिच्छड गये थे फिर दो भाई वापस मिलें हापस में दोनों शहजादे पाकिस्तान मन गया पाकिस्तान मन गया इसे चुना पोलराइज करने का प्रयास में राम हमारे लिए आस्था कविशन नहीं है बिल्खुल नहीं पर अड़वानी जिन ने तो यातरा निकाल ली है आप लोग हमसे प्रश्टी पूछ रहे हैं हमारे रिपोर्टर हमारी आंकर ने एक सवाल पूछा एक महिला से उसका जो जवाब था मुझे लगा यह आपको दिखाना चाहिए माता पिता है माता पिता है मोधी जी मारे भाई भी है तरोणों लोग यह महसूस करते हैं पूरे देश में हम आपको हर खबर से रूबरू कर रहे हैं लेकिन छे चरण का चुनाफ समाप्त हो चुका है लेकिन इस छे चरण के चुनाफ के बाद भारतिय जनता पार्टी आज कहां खड़ी है ये बताने के लिए मेरे साथ मौजूद है भारतिय जनता पार्टी के सार्थी यानि भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्रे अध्रक्ष जगत प्रकाश नडड़ा नड़ा जी आपका अभिनंदन है न्यूज 18 पर पधानमंत्री मोदी ने कहा चार सो पार का जो नारा है वो विपक्ष को फसाने के लिए था ये स्ट्राटर्जी किया सफल भी हुई है अब डिस्कशन ही हो रहा है कि चार सो पार आएंगे मोदी नहीं आएंगे बी जे पी कितनी आएगी क्या ये सिरफ नारा था या वाकई 400 लाल पार लाने की जीटे आएं और बाकी NDA की और हम 400 पार करें और उसी लक्ष को लेकर के हम चलें यहाँ इसमें जो प्रधान मंत्री जी ने कहा वो उनका कहने का जो अभिप्राय भी है वो यह है कि शुरू में हमारा विपक्ष इसी बात पर उलज गया कि 400 पार नहीं करेंगे 400 पार नहीं करे लिए और वह हमारी पोटेंशालिटी हमारा पोटेंशल 400 पार करने वाला है और उसको वो डिवेट करते रहे और उनको यह पता ही नहीं चला कि उन्होंने ही इस बात को स्थापित कर दिया भारत की जनता में कि भारतिये जनता पार्टी इतना सामर्थ रखती है कि वो कर भी सकती है इसलिए उसको वो नकारने का प्रयास करते रहे लेकिन उन्होंने फिर उल्जा भी दिया उन्होंने बोला कि यह 400 पार इसलिए चाहिए कि बीजेपी आरक्शन को ही समाप्त करना है यह नेरेटिव बिल्डिंग करी यह देखिए कॉंग्रेस का इंडी अलायंस का और स्पेड अस्पेड लोगों के सामने साथ स्पष्ट करना है लेकिन एक एक एको सिस्टम ने इसको एक बड़ी खाट-पानी भी दी उत्या को सिस्टम इसी खाट-पानी पर इतो जिवित है पिछले सतर साल से जो एक परिवार को आगे बढ़ाने के लिए हर तरीके से लगी दे लिए यहीं को सिस्टम तो है और इसी के सिस्टम से लड़कर के पिछले 10 वर्षों से मोदी भारत के परदानमंतरी बने हुए हैं और मजबूती से हर कदम में आगे बढ़ रहे हैं और वह तीसरी वहार भी परदानमंतरी बन रहे हैं जी मेरा अगला सवाल है कि मोधी सरकार दस साल पूरे कर चुकी है अपने और वर्ड वाइड अराउंड ग刚 glare देश की ग्रह मंत्री से भी पूचा था वर्ड आंड और अरौन ल अराउंड अडोगलोड हमने देखा है कि 10 साल बाद सरकार यह रिपीट नहीं होती senेus कि UPA का नंबर मेरे पास है, कॉंग्रेस ने 2004 में उनको 145 सीटे मिली, 2009 में उनको पास 206 सीटे मिली और 2014 में हमने देखा वो 44 पे आ गए, वर्ड वाइड हमने तीसरी बार सरकार को रिपीट होते हुए नहीं देखा, तो बतार बीजेपी के प्रेजिडेंट राश्टिय अदेख्ष क्यों सरकार रिपीट होते हैं, एसा है पहली बात कि भारतिय जनता पार्टी और हमारे नेता सम्मानिय नरेंद्र मोधी और उनके नेत्रतुमें, हम सत्ता पर बैठ करके भोगने नहीं आएं, हम सत्ता पर मिछले दस वर्ष नहीं, बाराव वर्ष गुजरात के और दस वर्ष यहां के हम जोड लें, उन्होंने दिन रात पल पल एक एक घड़ी उन्होंने जीवन का भारत की जनता की तस्वीर, तकदीर बदलने के लिए, उनको सर्शक्तिकर्ण करने के लिए, उनको इंपावर कर के लिए देश को आगे ले जाने के लिए हर पल लगाया है तो दोनों के सोच में अंतर है क्योंकि अटल जी की सरकार भी हमने 2004 में जाती हुई देखी उस तो में एक शाइनिंग इंडिया मुवमेंट था बार बार ऑपोदिशन एक नेरेटिव को बिल्ड कर रहा है क्योंकि हम हमेशा करता रहेगा उससे हमें विचलित होने की जूरुत नहीं है हां हम अपनी गलतियों से सीखने वाले लोग हैं लेकिन आजकल विपक्षी नेता कई सेफॉलोजिस्ट बन गए हैं मैं एक करके नाम लेता हूं अखिलेश कहते हैं कि बीजेपी को 140 सीटे मिलेंगी अब हाला कि वो दबेश हब्दों में कह रहे हैं कि एंडिये 260 पर पहुंच सकता है तो मतलब ये सारे आंकडे में आपके सामने रखे हैं आपका टेक क्या है ऐसा है ये कोई इनोंने कोई जमीन और धर्ती से कनेक्टेड लोग नहीं हैं मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ कह रहूं ये अपने खुशनमा इनको रखने वाले लोगों के साथ घूमने वाले लोग हैं और वो इनको गलत फहमी में रखने वाले लोग हैं और इनमें भी कोई एक मत्ता नहीं है यानि ये को अंडिस्टेंड इस सीरियसनेस विट वाट सीरियसनेस देया टॉकिंग इनकी इच्छा है कि बीजेपी अच्छा ना करे तो मुंगेरी राल के हर्शीन सबने ये देखते हैं अखिलेश जी ने तो एक रिपोर्टर को बोला कि उत्तर प्रदेश में समाधदी पार्टी और कॉंग्रेस की यानि दो लड़कों की जोड़ी की 79 सीर्स आएंगी एक बनारस उन्होंने बुला उन्होंने कोट अनकोट क्योटो की सीट हो सकता है बीजेपी जीत जाएं ऐसा है मैं उसमें भी कहना चाहूंगा यही दो लोगों ने एक फिल्म मनाई थी ना 2017 में और फिर वो फ्लॉप हुई थी बुरी तरीके से फ्लॉप हुई थी और फिर ये बिचड इस बार आपको उत्तर प्रदेश का नंबर कैसे दिखाई देता है अखिलेश जी को 79 अपना दिखाई दे रहा है हाँ वो ठीक है भारतिये जंता पार्टी 2019 से ज्यादा सीटों से 2024 में उत्तर प्रदेश में आई कि आप कह रहें कि 63 से ज्यादा सीट जी बिलकुल जी मैंने प्रदानमंती मोदी का इंटर्व्यू किया तो उन्होंने का कि मोदी का घोर विरोध करके ही विपक्ष चुनाव जीतना चाता है मानो मोदी का विरोध ही विपक्ष का एक मात्र एजंडा बन गया है इसे आप कैसी देखते हैं कि आपको लगते मोदी फैक्टर है पूरे च कर ले नहीं सकते और भारतिये जंता पार्टी के लिए भी ये बहुत सौभागी की बात है कि हमारे को ऐसी सक्षियत ऐसा नेता पार्टी में हैं जिनकी जिनका लोहा देश बनता है और दुनिया उनको अनुकरन करती है देखती है समझती है उनकी बातों को फॉलो करती है त और करेंगे क्या कोई पॉजिटिव एजंडा कभी किसी देश के सामने तो रखा नहीं लेकिन पॉजिटिव एजंडे की आप बात कर रहे हैं लेकिन भारती जनता पार्टी निरंतर पहले राउंड के बाद से दूसरे राउंड से छटे राउंड तक बार-बार आरोप लगा विकास से तुष्टि करण की तरफ ले गए और बीजेपी ने आरोप लगाया कि कॉंग्रेस आपने खुद बोला अपनी एक बाइट में कि कॉंग्रेस का जो घोश्टा पत्र है उसमें मुस्लिम लीग की छाप है देखिए बीबात सच्चा ही है सबसे पहली बात कि मोदी जी ने इस देश की सेवा ब्लत और प्रधान मंतरी दस साल और दस साल में उन्होंने गाओं गरीब वंचेट पीड़ेट सोशेट दलेट युवा किसान महिला सब की चिंता की और जितने भी प्रोग्राम जितने भी कारिकरम जितने भी स्कीम्स मोदी जी ने लौंच की उसका एक मंतर था सबका साथ सबका विखास सबका विश्वास सबका प्रयास बहुत प्रयास से और बहुत अथक प्रयास से मोदी जी ने देश की पॉलिटी को देश के लोगों को एक समरस्ता में जोड़ने का काम किया और कभी उन्होंने नहीं कहा कि प्रधान मंतरी आवास योजना से इतने मुसल्मानों को घर बने हैं कभी उन्होंने नहीं कहा कि उज्वला योजना में इतने मुसल्मानों को घर रख दस साल और रिकॉर्ड है सारे देश को एक एक रूप में ला करके उन्होंने सेक्लिरिजम का एक पॉजिटिव उदाहर देखा। किया हमारा आइडियोलोजिकल जगडा क्या है जस्टिस तो और अपीजमेंट तु नन इस पॉजिटिव सेक्लिरिजम। उनका उनका नारा क्या है डिविजन और डिवाइड और रूड जब सब को सारी चीजें मिल रही हैं और हमें इसका बखान भी नहीं कर रहे हमारे सुसाइटी डिवाइड होती है आपने अपने मेनिफेस्टों में पैरा वन पैरा फाइव पैरा सिक्स में आपने लिखा कि हम माइनारटी को स्पेशल प्रेफरेंस देंगे आपने लिखा कि हम एजुकेशन में उनको हम स्पेशल प्रिजर्वेशन देंगे आपने लिखा क हम उनको special treatment देंगे अगर आप ये लिखते हैं तो minority आएगा ही आएगा क्यों क्यों कि जब हम कह रहे हैं कि देश को एक नजर से देखो justice to all सब को ये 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 तुम अलग अलग देखने का काम क्यों करते हो लेकिन तुम ने किया फिर मोदी जी को याद दिलाना पड़ा कि ये व नादरों पर पहला हक मुस्लिम का है मैं नहीं क्या रहा हूँ डॉक्टर मनमोन सिंग ने कहा रहे एक वार नहीं कहा दो वार कहा है लेकिन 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 और राहूल गांधी ने वह अपने भाशन में कहा कि माइनॉर्टी को हम रिजर्वेशन देंगे 2012 में एक बात हुई थी उसको 12 साल बात पिक कर लिया गया प्रधान मंतरी मोधी ने उसका जिक्र किया हमारे चैनल ने भी उस बाइट को दिखाया लेकिन मेरा फिर प्रश्ट वही है कि मुस्लिम आरक्षन की बात कॉंग्रेस कह रही है कि हम मुस्लिम आरक्षन नहीं कर रहे जब बाबा साब अबेट करने सम्विधान समीटी के सामने और कंस्टिटुएंट असेमली के सामने जब घंटों डिसकुशन करने के बाद स्पष्ट कर दिया कि धरम के आधार पर आरक्षन नहीं होगा तो यह मुतर्मा मुता धीदी ये बैकवर्ड की लिस्ट में मुस्लि कार आघ जान कर दिया यह क्या अर्त भताता है कि नग Campus करनात्र हOOD के स्थामारत करने कके का मारने का काम किया किैंवे और की आम करेंगे कि यह सब कुछ हुआ लेकिन अगर हम देखें तो क्या आपको लगता है कि कॉंग्रेस पार्टी क्योंकि आप बार-बार मुस्लिम आरक्षन की बीजेपी बात करें लालुयादव ने बोला कि मुस्लिम आरक्षन होना चाहिए फिर उनने बोला मैंने गलती से ऐसा बोल दिया लेकिन बीजेपी ने उसको कई बार रिपीट किया अब समाजव्यादी पार्टी के वरिष्ट नेता है उन्होंने बोला कि अगर मुसल्मानों का अरक्षन मिल भी जाएगा तो बीजेपी के पास से क्या चला जाएगा ऐसा है ना मैं है कर रहा हूं अगर देश निकल जाए पाकिस्तान बन गया मोदी जी ने सब को दिया एक किसी को भी नहीं कहा कि यह घर मेंने मुसल्मान को दिया भारत के नागरिक को दिया कभी नहीं कहा उन्होंने उनका भारत के नागरिक को दिया सोच और शब्द मानसिक्ता को बताते हैं चावल का एक दाना चावल की किसम को बताता है और इसलिए कॉंग्रेस पार्टी और इंडिया लोग ये मोदी जी का विरोध करते करते आज देश का विरोध करने आपने बंगाल की बात करी वहाँ पर मुस्लिम आरक्षन लिकिन ममताप एनरजी के हाइए कि हाइए को नहीं मानेंगी इसके बिदल सीधे बोलती ना कि मैं सम्विधान को नहीं मानूंगी परी तो सम्विधान मानने वाले लोगा इनकी सब्दावली ऐसी है आपके खिलाफ कोई कोई कोड का जज्ज्मन चला जाए आप ये कहते कि यस इस विल एग्जामने देख जैज्ज्मन टेकर लीगल रिसॉट नो यू दिंट से अट मेंस यू दू आप अनी तुम्हारे पक्ष का फैसला हो जाए तो कोड अच्छा तुम्हारे तुम चुनाओ जी जाओ तो ECI अच्छी नहीं तो EVM को करो बदनाम तुम्हारे पक्ष म इसलिए OBC कमिशन बारं बार ममता को चिठी लिख रहा था कि भाई जो आप कर रहे हो वो गैर समवैधानिक है दिस इस अ बैकडोर एंट्री यू कैनोट डू दाट आट आप रिलिजन के लोगों को आप बैकवर्ड का फैसलिटी नहीं दे सकते हो यह फैसलिटी लेने के ल इजर्वेशन एक पर्टिकलर सामाजिक विवस्ता को ठीक करने के लिए दिया गया है उसमें आप नहीं आते हो एक बीजेपी ने आरोप लगाया कि कॉंग्रेस जो है वो अगर आएगी तो सब की संपत्ती को बांट देगी सैम पितुरता साब कभी इस पर बयान आया राहुल के मूँ से राहुल ने बोला उन्होंने बोला कि हम फिर से देश के संपत्ति को रेच्ट को रेशिक करेंगे अब इसका कोई आर्थ होता हो शायद इचालियर में कोई और रथ होता हो तो मैं नहीं जानता लेकिन भारत और formed हम और हिंडी में इसका मतलब यहीं लि कि देश की संपत्ति को हम फिर से री इसेस करेंगे उसको हम Re World Transcript करेंगे sécurité कर। करेंगे ऑफिर बॉस्थ री Testribute करेंगे Maiset भी देखेंगे मेरे जमीने भी Dekhaney और मेरे पास जो चोटी बडी जमीन है उसको लेकर के बाटने का काम करेंगे लेका दियंग उठी पहनी है वो भी उतरवाने का काम करेंगे लेकिन लेकिन आपने बड़ा दिल्चस्प इसका जबाब दिया लेकिन एक प्रश्ट नहीं जी फैक्च्वल लेकिन फिर बीजेपी उठी ने तो बोला कि आप से लेंगे उन्हों बीजेपी का कहने का निया एक वालों को दे देंगे यह पीम ने कहा है इसका आर्थ क्या बनता है हम क्या सोचेंगे इसमें से मैं एक तरफ बोलू कि मैं टौफी लेकर के आऊंगा फिर मैंने उनके लिए स्पेशल ट्रीटमेंट रखा हुआ है तो मेरे समझ में नहीं आएगा कि बर्डे का केक किसको खिलाएंगे जी मैं राम मंदिर की बात कर लेता हूँ प्रधान मंदिरी मोदी ने मेरे साथ शाक्षातकार किया और उन्होंने पहले भी ये बात को बोला लेकिन उसमें बहुत पस्ट रूप से बोला कि कॉंग्रेस की प्लैनिंग है तो कॉंग्रेस को भी पता है कि इसका रियाक्षन बड़ा जबरदस्त होगा ऐसी है नदिल की बात जोउँ पर आई जाती है इसवे बात जोउँ पर आई है अब जोउँ पर आई है तो उसको आगे लोगों तक समझाना हमारा काम ही है कि दिल के अंदर है क्या यह हैं उनके दिल में लेकिन इसे चुना पोलराइज करने का प्रयास नहीं है आप क्या आप सनातन को गाली दें जी और आप चुप रहें राम के खिलाफ आप एफिडेविट डालें राम कालपनिक है इसका कोई प्रमान नहीं है इसका कोई वैग्यानिक प्रमान नहीं है और हम छुप रहें ये कैसे होगा आप हम राघ को लाएंगे की नहीं लाएंगे की नहीं और फिर लोग बोलते हैं कि जो राम को लाया उनको हम लाएंगे तो थो हम क्या करें, इस नु ziem सो विशी। हमारा राम हमारे लिए आस्था का विशे है पॉलिटिक्स का विशे नहीं है बिल्कुल नहीं पर अड़वानी जिन नी तो यात्रा निकाली है आप लोगों हमसे प्रशन पूछ रहे हैं कि अगर आप राम मंदिर अपरेल में करते तो ज्यादा अच्छा था अरे भी राम क्य किस्था ग्रहों के अनुसार और मुरुत के अनुसार होता है चुनाओं के डेट के साथ नहीं होता उसका करनेक्शन हमारे लिए राम वोट का विशे नहीं है हमारे लिए राम करोडों करोडों लोगों के आस्था का विशे जी एक सवाल क्योंकि मैं 23 साल होगे जरल निजम सिंस दा इंसेप्शन ऑभार्तिय जन्ता पार्टी जब जन्सक से भार्तिय जन्ता पार्टी बनी आज 2024 के अंदर भी यह सवाल बतौर पत्रकार मैं आप से पूछ रहा हूं या और बाकी पत्रकार भी पूछते हैं हाउ डू यू टेकिट अजब बीजेपी प्रेजिडेंट ऐसा है कि यह बच्चे कॉंग्रेस पार्टी आग से खेलती है हर चुड़ाओं में जब आग से खेलती है और जब जलने लगती है तो फिर बोलती है पॉलराइजेशन हो गया आप मैंने क्या कहा आप बताएए अकले जिन्ना को लेके आया था की नहीं आया था हर चुनाओं में लाने वाला कौन है आपने अपने पिरफ़ावान फाई और सिक्स में लिखा नी लिखा स्पेशल ट्रीटमेंट तु माइनॉरटी इस इस 21 शताबदी में जब हम सब का साथ सब का विकास सब का विश्वास के सास चल रहे हैं और सारे देश को एक साथ बिवा करके चल रहे हैं सब के लिए और कभी उसका हम बखार नहीं कर रहे हम सारी पॉलिटी को यूनाइट करने का काम कर रहे हैं तो जब आप इस तरीके की डिविजिफ फोर्सिस का जो आपका अग्रेजों से आपने जो मंतर सीखा डि अग्राइज को उसका है और सब्सक्राइब किया हैं लेकिन जो वहाँ के है हाला चलते हैं उस पर नथा हो गए तफ्सरा हो जाये तो बात भारतिये जन्ता पार्टी के बारे में फार्लेमेंट के अंदर हम लोगों इस पश्ट्रूप में कहा है कि सियाचिन तक भारत का हमारा हक है और हम वहां तक की बात करते हैं। लेकिन बीजेपी आन रिकॉर्ड काई बार बोल चुके है कि पीयोके को हम अपना हिस्सा मानते हैं। लेकिन फारुक अबदुल्ला और मनी शंकर एयर को बहुत तकलीफ है वो कहते हैं कि पाकिस्तान की इज़त करनी चाहिए उनके पास प्रमानु बम है। ऐसा है इसी लिए लोगों ने आपको घर बैठा दिया ना क्योंकि आप भारत की रक्षा नहीं कर सके आप भारत की बातों को ठिक धंक से रखनी सके आप उनके साथ कॉंप्रमाइज करते रहे और हजारों लोगों की शाहदत देनी पड़ी है। आज मोदी जी की राज में घर में घुष करके पाकिस्तान को सिखाने की आदत हमें बढ़ लगी है। और भारत की जंता ने इसको इस पर अपनी मोहर लगाई है। तो इसी लिए आपको घर बिठा दिया ना। पदान मंतरी मोदी जी ने तो कहा है ना आखे ऊपर उठाके बात करेंगे ना नीचे जुका के बात करेंगेगे। में आके मिला के बात करें है जी मेरा अगला सवाल है कि फवाद चोधरी है पाकिस्तान के पूर मंतरी उन्होंने राहुल गांदी की तारीफ करें के वाल थे करने का मतलब क्या है सबसे पहले समझे कि जो हमारा विरोधी देश है उसके लोग आपकी तारीफ करें तो आपकी राष्ट्यता पर प्रशन खड़े होते हैं कि नहीं होते हैं और वो तारीफ इस तरीके से करें ताकि आप जो डिविजिब फोर्सेस के साथ यहां पर खड़े हैं उसको आगे बढ़ाते कि चले जाओ और यह करना पड़ा कि राष्ट्रवाद भारतिये जन्ता पार्टी ने इस देश के लोगों में कूट-कूट करके भरा हुआ है और इसलिए जी और भारतिये जन्ता पार्टी ने राष्ट्रवाद को आगे बढ़ाया है के जिवाल ने आजकल देश का राजे सवा सांसद हैं स्वाती माली वाल आप खुद राजे सवा सांसद हैं अर्विंद केज़िवाल और उनके पी-ए पर मार्पीट के गंभी रारूप लगे हैं आम आगनी पार्टी इसे जब सवाल पूछे गए तो उनने बोला यह सब कुछ बीजे पी करवा रही है मैं एक ही सवाल पूछना चाहता हूँ जिस दिन लखनओ में आप से ये प्रशन पूछा गया तो आप चुपके चुपके भाएं और दाएं क्यों खिसका रहे थे एक वार अखिलेश को दिया एक वार संजे सिंग को दिया आप चुप क्यों थे वह विज्यूल निकाल करके आप देखिए वही उत्तर दे रहा है कि आपके कर्म बोल रहे थे कि हिम्मत नहीं हो रही थी कि आप इसका जवाब दे सके तो ऐसे लोग जो सत्ता में आने के बाद लोगों के साथ इस तरीके का दुर वेवार करते हैं उनकी पोल तो कभी ने कभी खुलती है क्या आपको ल करते हैं कि हर चीज का ब्लेम भरती जनता पार्टी पर डाल देते हैं अब वो यह भी कह रहे हैं कि अगर इंडिया आलाइस की सरकार आ गई तो उनको जेल नहीं जाना पड़ेगा यह सब वोट अपने तरफ खीचने के लिए अपने इज़त आबरू को दाव में लगा करके किसी भी तरीके से वोट आ जाए यह इस तरीके से बहेव करें पर देखिए पढ़ा लिखा नेता मूल बात पर बात करता उन्होंने कभी पढ़े लिखे हैं काफी तो मैं तो ही पोल रहा हूं कि बात क्यों नहीं करते हैं वो दूसरे तरफ क्यों उसको डाइवर्च कर रहे और सुप्रीम कोट के जज्जमेंट को हम मानते हैं लेकिन सिर्फ शुनाओं के लिए बाहर निकले हैं वो एक तारी को वापस आएंगे इसका मतलब बड़ा स्पस्थ है कि सुप्रीम कोट मानता है कि इनको इनकी जगह वहीं पर है और उन्होंने दिया है तो दिया है तो द भीरी का है ओबे और गेट लॉस्त तो वो सोचते हैं कि सबता में आते हैं की हैं, तो हम इनको कहते हमारे data को टेक्टेंटेट हमा और मानू हो ने तो गेट लॉस्त धारती इंता पार्टी ऐसे नहीं मानती है बारती इंता पार्टी सुप्रीम कोट के जज्मिन को रिस्पेक्ट करती है नटा जी मेरा अगला सवाल है कि सवाल जवाब हुएं लेकिन इवनियम को लेकर भी सवाल बार बार उठाई जा रहे हैं विपक्ष कहता है कि हर एजेंसी का दुरुप प्योग करके विपक्ष को समाप्ट करना चाहते हैं और आप दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी के राष्टे जक्षे हैं और आरोप लगा जाता है कि आप लोग तंत्री सवाप्ट करना चाहते हैं आप बुरे करम करो और दोश किसी और पर जड़ो आप बताईए एडी ने जितने भी चार्जेस पुलिटिकल लीडर्स पर लगाए हैं एक भी चार्ज में किसी भी पुलिटिकल लीडर को कोट से कोई रियाय है तो इसलिए एडीप की क्रेडिबिलिटी पर ये प्रश्न खड़ा करना ये नेरेटिव क्रियेट करना ये विपक्स का काम है बुरे करम करो और फिर छुपाने के लिए दूसरों पर दोश करो ये इनका स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रिंसिपल है प्राक्स है आवे आंगन टेड़ नाचना आना आए तो बोलो आंगन टेड़ है और अंग्रेजी में कहते हैं बैड क्राफ्स्मन ब्रेम सिस टूल्स पिछली एक महिने में इन लास्ट थर्टी डेस सुप्रीम कोड के दो फैसले आये हैं जिसमें विपक्ष को मुग की खानी पड़ी है ये इनका राजनितिक एजिंडा है क्यों क्योंकि उनकी क्रेडिविलिटी उनकी तपस्या उनका कारे करने का तरीका उसको भारत की जंता ने दिल से अपने साथ आपने साथ किया है और उसी ताकत पर दुनिया भर में देश भर में फिर एकवार मोधी सरकार ये नारा गूं आप चार तारी को मिलिएगा कोई कमी रहने वाली नहीं है कोई प्लान भी की जुरूरत नहीं है एक तरफा लोगों ने मोधी जी को आशिरवाद देने का मन बना लिए बीजेपी का नंबर क्या होगा चार सो पार बीजेपी स्टू 370 प्लस 370 प्लस अभी भी जी जी कि आपको लगता है क्योंकि आप अपका 370 कह रहे हैं तो दूसरी तरफ से उद्धव ठाकरे तो आप लोगों को शपत भ्रेंड में बोलाने की बात कर रहे हैं कि मैं प्रधान मंत्री मोधी और अमिश्या को शपत भ्रेंड का अभी से नहीं आता देता हूं मैं तो मोधी को पूर प्रधान मंत्री बोलूँगा ऐसा है कि अब मैं वहारे पार्टनर हैं मैं अच्छा नहीं लगता लेकिन हैं यह समझते हैं इसलिए लगता है क्योंकि उनको कोई चीज समझने की आदत नहीं आपने उनका नया नाम करन भी कर दिया वो पर्ची वाले नेता हैं आप ही ने सदन में बोला था उसकी बाद से पूरी बीज़ेपी बोले लग गई है तो सचाई बोली ना मैंने पर्ची वाले नेता है किसने कॉंटरडिक्ट किया आप बताइए वो मुस्लिम लीग का एजंडा उठा रहा है कॉंग्रेस पार्टी की आत्मा मर गई क्या आप बताइए वो लेफ्टिस्टों का एजंडा लेकर के चले हुए है वो लेफ्टिस् रहा है कौन से इजंडा उठाकर के ला रहे है अपने पिदा जी को बोलो कि उनकी अकल नहीं थी हमको अकल जादा आ गई है जिन्हों ने कहा कि वीजिए के बारे में वक्त व्य दिया था रिजर्वेशन के बारे में लेवल प्लेंग फील्ड नहीं है मीडिया नहीं है हमार बरिस पश्ट है कि आप यूशी यू केनोट इंप्रूव समबडी कंटेंट मैं आपसे बात्चित कर रहा हूं एक भी बात मैंने कोई ख्याल में बोली यह क्या मैंने तथ्यों पर बोला है अगर इंटेव्यू करने के लिए राजी होंगे तो हम जरूर उनका भी आप आप प्रधार मंतिर ने तो पचास से जाधा इंटेव्यू कर दी है इस इलेक्शन के अदर लेकिन मैं आपके राज्ये पर आता हूं हिमाचल प्रदेश में वहां पर चार लोग समा सीटे हैं आपको तो पुरा देशी है लेकिन क्योंकि आपका ग्रे प्रदेश है और इस बार आपके पास एक बड़ा मौका आया है सरकार भी बीजेबी की लाने के लिए नीचे भी और उपर भी कॉंग्रेस की एक सरकार हिमाचल छोटा सा राज्ये वहां पर बनी और आप लोग उसके भी पीछे पड़ गए हम पीछे नहीं पड़ें देखिए बड़े संपल सी बात ह आप सोचिए जी कि आपके छे विधायक आपके विरोध में वोट डाल देते हैं कभी कॉंग्रेस ने इसका अनैलेसिस किया कि मुख्यमंतरी कर क्या रहे हैं अभी शेक मौनू सिंग्वी ने किया अभी शेक मौनू सिंग्वी ने कहा खाना हमारे साथ खाया लंच हमारे अब भाइयों के में में कुछ और है यह आपको पता नी चलता है आप पार्टी चला रहे और दोस मेरे उपर दे दो तो च्छे में से जो विधान सभा कर चार है चार की चार में से चार। आइगी 2014 में भी आई है 2019 में भी आई है 2024 में विक्रम अधिते सिंग ने बोला कि जिस मंदिर में गई उस मंदिर को धोना पड़ेगा एक बड़ा पड़े बड़े हैं तो इस तरीके के लोग बिए अखिर में मेरे दो चोटे सवाल है मैं नंबर की बात करूंगा आपके साथ उत्तर प्रदेश का नंबर आप बता चुके हैं कि बीजेपी पिछली बारे से जादा इंप्रूब करेंगी बंगाल और अडिसा में आपको आपक डबल डिजिट क्रॉस करेगा तेलंगाना में और हम आंदर प्रदेश में चे में से चार जीतेंगा और हम स्वीप करेंगी लोग समा में जी मेरा अगला स्वालाइंस के साथ और दक्षिन भारत के अंदर आपको करनाट का तामिलाडू कैसा दिखाई दे रहा है तामिलाड करता हुए तो आपको लगता है अगर नॉर्दर इंडिया में आपकी सीट कम हुंगी तो यहाँ आपकी अच्छी बैसरा कवर कर लेंगे हम वेस्पिंगल में पूर स्वीप कर लएगे और नॉर्थ में हमारी सीट्ग कम नहीं हो रही है जीजिजिजिज आप मुझे ऐसा मत समझे कि हम यह सीट मेंटेन करते हुए हम इसको जी बीजेपी धारा 370 हटा चुकी है राम मंदिर बना चुकी है तिरी सिरी टर्म में बड़ा एजेंडा क्या हुआ यह हम लोगोंने मैनिफेस्टों में कहा है लोगों की सेवा करेंगे और बाकी आपको सब मालूमी है सिय का विशे था बाकी सारे विशे थे हमेरे हमेरे ऐडियॉलजिकल भी उनको अब राजजे सरकार में मंतरी रही है बीजेपी के राष्टी अध्षर रह लिए देश के हिल्थ बीजे त्फ्रम में नरेंद मोधी की सरकार में आपका रोल क्या होगा इसलिए पार्टी को मैं समर्पित कार्य करता हूं जो मुझे जिम्मेवारी दी जाएगी और वो जिम्मेवारी पद से नहीं जूरी होती है कल मैं अध्यक्ष नहीं रहूँगा लेकिन पार्टी के लिए मैं इसी तरीके से दिन रात काम करने रहाँ जी अगला सवाल मैं नहीं पूछूंगा यह एक हमारे रिपोर्टर हमारी आंकर ने एक सवाल पूछा एक महिला से उसका जो जवाब था मुझे लगा यह आपको दिखाना चाहिए कि यूपी में उनका इंधाई यह तो बताना नहीं होता किसको वह उनको दिया दिया है। यह मारे बाई भी है। वह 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 बहुत है। भारत के करोणों लोगों के घर की कहानी है। करोणों लोग ये महसूस करते हैं कि उनके दुख-दर्द को, उनकी तकलीफ को, उनको एमपावर करने का, सशक्ति करन करने का काम प्रधान मंतरी मोधी जी ने किया है और इसलिए मैं कहता हूँ कि मोधी जी ने समाज के धर्द को समझ करके उनको उनकी सेवा में हर पल पिछले दस साल बतौर के धान मंतरी लगाए है और इसी कारण से आज इस तरीके से हमारी माताएं बेहनों का करोड़ों माताओं का आशिरवाद बिल रहा है प्रधान मंत्री मोधी को अपना भाई अपना माता अपना भावक मान रही है ये बहुत बहुत बड़ा इमोशन है लेकिन मेरा आकरी रैपिट फायर तीन सवाल होंगे और चानल जून के बाद ज्यादा चर्चा किसकी होगी राहुल गांदी की या एवियम की ऐसा है कि वो EVM की चर्चा करेंगे और चर्चा करने वाले राहुल गांधी होंगे बीजेपी की बड़ी चनाती कौन है ममता बिनर जी या अर्विंद केजरीवाल ऐसा है ये सब एक बराबर है इसलिए हमारे लिए जो देश को कमजोर करने वाली ताक्ते हैं उनमें ये शामिल है और ये जो है ये थोड़ा परसल सवाल है जादा पसंद आपकी कौन है सरकार है या संगठन है और इसा है कि मैं पार्टी का कारे करता हूँ मुझे जो जिम्मेवारी दी जाती है वह मैं पूरा करता हूँ और पार्टी मैं हमेशा मैं काम करता हूँ सरकार में रहा हूँ तब भी मैं पार्टी का काम करता रहा हूँ चलिए चुनावों के बीच आपने अपने इतना समय दिया आपका बड़ा हेक्टिक शेडूल है इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप हमारे साथ जुड़े और न्यूज 18 के साथ आपने हर उस सवाल का जवाब दिया जो देश की जनता आपसे शायद जानना चाहती है बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद आपका अभीशी इस बहाने मुलाकात हुई चुनावों के दरान बहुत अच्छा लगा धन्यवाद